हेलो फ्रेंड इस टड़ी मेक सौट में आपका स्वागत है पेसे हम अपने करेंट अफेर के ने टॉफिक के साथ और आज का हमारा टॉफिक है फाइब जी हम एसे बहुतों के सहर में फाइब जी आभी चुका होगा बट हम फाइब सी को एकजांग पॉइंट व्यू से कर अपने इजाम के कोश्चन के लिए इसकी तैयारी करते हैं तो चलिए आज का हम अपना यह सेशन स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले तो यह चर्चा में क्यूं है तो चर्चा में यह है कि नरेंद्र मोधी 1 अक्टूबर 2022 को देश में 5G सर्विस लॉंच कर दी है दिल्ली क्या तो यह हमारे पीएम नरेंद्र मोधी और इसकी लॉंचिंग की डेट एक अक्टूबर 2022 और कहां पे दिल्ली के प्रगति मैदान तो दो से तीन कोश्चन हमारे स्टार्टिंग में ही बन जाते हैं हमारे कॉम्प्टेटिव इग्जाम के लिए आगे हम चलते हैं तो यह आगे हम आते हैं यह जो की मुके संबानी किया इन्हों ने दिसंबर 2023 तक समुच्चे भारत में उपलब्त कराने के लिए घुसना की है यहां समार एक और कोश्चन बन रहा है कि यह यह जो सबसे पहले भारत में लॉंच किसने किया तो इसका एंसर जाएगा आगे चलते हैं कि 5G क्या है इंटरनेट नेटवर्ट की पांचवी जनरेशन को 5G कहते हैं यह एक वाइरलेस ब्रॉडबेंड इंटरनेट सेवा है जो तरंगों के जरिए हाइए स्पीड इंटरनेट सेवा उपलब्त कराती है तो इसकी स्पीड पर चलते हैं अप्लोड एस स्पीड काफी कम हो जाएगी जहां एक डाउनलोड एस्पी 1.9 GBPS तक मिल सकती वहें अपलोड एस्पीड में भी 100 MBPS से अधिक ना जाए तो आगे चलते हैं यह काम कैसे करती है अब 5G तक निक पूरे नेटवर्ड आर्किटेक्चर में प्रगत्ती पेस करेगी और व्यस्थ है कि हमारा 4G का इन्हाइंसर 5G न्यू रेडियो अधिक सक्षम 5G वाइरलेस एयर इंटरफेस के लिए वैसिक मानक 5G में उप्योग तो इसके जो इंटरफेस के लिए उनके लिए कोस्टेन आ सकता है कि 5G के नुकसान क्या हो सकते हैं तो तो तेकनिकल यूनिवर्सिटी और वर्लिं की रिपोर्ट के अनुसार है कर यूजर्स का यूजर्स का डेटा जाद हतेजी और असानी से हैक कर पाएंगे जिससे यहां बहुत टाइम आप तुने हैंगे कि जहां नेट्वर्क स्पीट होती वहां जल्दी है किया जा सकता है जिससे ओनलाइन फ्रोड में तेजिसे इजाफा देखने को मिल जाएगा और 5G नेट्वर्क के लिए ज्यादा बैंडविध की ज़रत होगी जिसके लिए अधित मोबा अर इन्वारोमेंट कितना खत्रा पैदा करते जा रहेए तो है हमारा आज का